नमस्कार दोस्तों सागत आईव कर फिर से आपका एकसल हो में चैनल में और आप यहां पर देख सकते हैं मैंने एक चुटा सा टेवल बनाए हुआ है मैं आप को एक ऐसा फॉर्मिला बताने वाला हूँ जो मैंने अभी तक पहले वीडियो को भी नहीं बनाए उसके बारे में सबसे हटके एक अच्छा सा फॉर्मिला आपको बताने वाला हूँ इंडेक्स मैच अगर मैं यहां पर कोई भी नाम अगर चेंज करूंगा तो आप देख सकते हैं जो जो एड्रेस है वह भी यहां पर नीचे चेंज हो जा रहा है तो वह हम कैसे कर सकते हैं आए जानते हैं आज वीडियो में अगर अभी तो आप नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही बहुत सारे वीडियो देखने के लिए ओके आप मैं इस और से पहले डिलीट कर देता हूँ आपको इस स्टार्डिंग से दिखाने के लिए यह टेबल में अगर आपको यहां पर निकालना है किसी भी का भी यहां पर कोई भी नाम हो सकता है तो आप index और मैच की मदद से कैसे निकाल सकते हैं सो सबसे पहले आप index formula type कीजिए गए यहां पर आप index लिखेंगे तो automatically formula आजाएगा उसके बाद उसमें पूछता है array array में आपको जो टोटल आपका table है वह select कर लेना है उसके बाद आप comma लगाएंगे और match टाइप करेंगे मैच टाइप करने के बाद आप देखेंगे इसमें lookup value पुछता है तो हमें क्या ढूंडना है हमें lookup value यह ढूंडना है कॉमा लगाएंगे lookup array पुछता है lookup array तो यह जो value है वह आपको कहां मिलेगी इसमें नाम के अंदर तो आप पूरा array आप select कर लीजे कॉमा लगाएंगे उसके बाद यह पुछता है कि आपको exact match यह less than greater than so आप simply zero डालिए exact match के लिए उसके बाद इस bracket को close कर दीजिए फिर कॉमा फिर match एक बार टाइप करना है दोबारा से उसमें same lookup value lookup value हमें address जूनना है तो address चाहिए जो की 11 में है उसके बाद आपको पूछता है कि lookup array क्या है lookup array हमें लगाना है यहां से name id address इस तरीके से पहले बी lookup वाला same function यूज़ करना है फूर h lookup वाला function यूज़ करना इसके बाद exact match के लिए 0 और दूसरा bracket 1 तो इस तरीके से जो फॉर्मिला है वो यहां पे आप देख सकते हैं यह आपका जो है यह है formula index match आप enter करेंगे तो इस तरीके से आप देख सकते हैं माही का जो address है अब type करता हूं तो उनका address हो गया Khalifa a Mohan type करता हूं तो यहां पे जो अलेन हो जाता है तो इस तरीके से आप index match की मतल से यह जो formula है ओपर देख सकते हैं index match की मतल से कोई भी data इस तरीके से आप search कर सकते हैं और short कर सकते हैं बी lookup और h lookup यूज़ करने की बजाए तो अभी के लिए यह थे अज़ीा इतना ही दोस्ते मिलते है नेक्स वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आप तो चैनल को like कीजिए अगर वीडियो को like कीलिए और चैनल को subscribe करेंड कि और comment करके हमआ बताई के वीडियो को कैसा लगा मिलते切क वीडियो में तब-तक के लिए टेकम केऊ good night, bye-bye